हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज है ट्यूसडे और आज के दिन हम बात करते हैं हाईवे इंजीनियरिंग की। तो आज मैं सभी हाईवे सिविल इंजीनियर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूं। आज हम बात करेंगे Bitumen Road की सरफेस Layers के बारे में। ये road का एक टाइपिकल सेक्शन है जिसमें हम देखेंगे कि Road Surface में हम कितनी Layers प्रोवाइड करते हैं और हर डिफरेंट लेयर की थिकनेस क्या होती है और हर डिफरेंट Layers के यूजेज क्या होते हैं। तो वीडियो में बने रहें, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, बेसिकली नेचुरल Surface के ऊपर पांच लेयर और तीन कोट होते हैं एज पर स्पेसिफिकेशन, और हर लेयर की थिकनेस वेरी करती है। सबसे पहले तो ये बात आप हमेशा ध्यान में रखें। तो सबसे पहली जो नेचुरल Surface पर लेयर आती है वह है subgrade, जो ऊपर की सभी Layers की स्ट्रेस रिसीव करती है। मीन्स इसे आप स्ट्रेस जोन भी कह सकते हैं, क्योंकि यह ऊपर की सभी Layers की स्ट्रेस रिसीव करके इसे सबसॉइल तक ट्रांसफर करती है। मीन्स ऊपर की सभी लेयर का भार subgrade ही बियर करती है। यह एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेयर है। तो अगर आपसे कोई इसकी डेफिनेशन पूछे तो इसे आप ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि ग्रेनुलर सब बेस के नीचे वाली लेयर को subgrade कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब आता है GSB, means granular sub base course, जिसकी थिकनेस 100 से 300 mm तक वेरी करती है। तो इसकी डेफिनेशन आप ऐसे कह सकते हैं कि जीएसबी वह लेयर है जो कॉम्पैक्टेड subgrade के ऊपर होती है और सब base course के नीचे। अब इसके बाद आता है आपका WBM। Basically soil bearing capacity के बेस पर डब्ल्यूबीएम दो लेयर में प्रोवाइड किया जाता है, सब बेस और base course में। यह बेसिकली बाइंडर कोर्स और प्राइम कोट के नीचे होता है, जिसकी थिकनेस 25 mm से 50 mm तक होती है। इसके बाद आता है बाइंडर कोर्स। इसमें एग्रीगेट और थोड़ा एस्फाल्ट होता है। यह मटेरियल वाटरप्रूफ होता है ताकि अपर Surface का पानी Road Surface के अंदर एंटर न कर सके। तो यह बाइंडर कोर्स वाटर पेनिट्रेशन को अलाउ नहीं होने देता। इसकी थिकनेस जनरली 50 से 100 mm तक होती है और इसके नीचे प्राइम कोट होता है, जिसका काम दो लेयर के बीच में एक स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग क्रिएट करना होता है। इसी कोट की वजह से Surface का वाटर Road Surface में पेनिट्रेट नहीं कर पाता। इसके बाद आता है टैक कोट, जो एस्फाल्ट की एक लाइट एप्लीकेशन है। इसका मेन फंक्शन ये है कि यह बाइंडर कोर्स और सरफेस कोर्स इसके ऊपर और नीचे वाले कोर्स में एक स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग क्रिएट करता है। इसके बाद आता है सरफेस कोर्स। यह आपकी Road Surface की फाइनल लेयर होती है जो डायरेक्ट ट्रैफिक के कॉन्टैक्ट में रहती है। यह लेयर हमेशा वाटरप्रूफ होनी चाहिए ताकि यह एंटायर subgrade और सब बेस को पानी से प्रोटेक्ट कर सके। ओके फ्रेंड्स, और फाइनली हम सरफेस कोर्स के ऊपर एक सील कोट प्रोवाइड करते हैं। यह जनरली एक थिन सरफेस ट्रीटमेंट है जो Surface को स्किड रेजिस्टेंट और वाटरप्रूफ बनाती है। ओके फ्रेंड्स, बेसिकली ये पांच लेयर होती हैं Bitumen Road Surface की, जिसके बारे में अक्सर बहुत से लोग कंफ्यूजन में रहते हैं। तो I hope this video will be useful for all of you, and if you learn something please like the video and share it with someone who might benefit from it. Subscribe to My Engineering Support channel and push the notification bell so that you won't miss the new videos. Okay friends, see you in the next video. Finally, thanks for watching.